Hi friends, आज मैं आप लोग लेके आए हूँ इंस्टेंट डेजर्ट की रेसिपी, जिसे बिना गैस जलाए बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये घर के कुछ रखे हुए सामानों से ही बनके रेडी हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर बनाते हैं। इंस्टेंट डेजर्ट बनाने के लिए एक बाउल में 2 चम्मच मिल्क पाउडर लेना है, 1 चम्मच पीसी हुई चीनी और 1 चम्मच फ्रेश मलाई। फ्रेश मलाई जो ताज़ी दूध के ऊपर बैठती है वो मलाई है। रखी हुई मलाई नहीं लेनी है क्योंकि रखी हुई मलाई में थोड़ा सा स्मेल अलग हो जाता है, इसलिए ताज़ी ही मलाई लेनी है। अब 1 चम्मच डाल के इन सबको मिक्स कर देना है। अभी ये थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है, इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे और स्मूथ पेस्ट रेडी कर लेंगे। आप इसमें गर्म दूध का यूज़ ना करें, ठंडा दूध का यूज़ करें। यदि आपका ये पेस्ट थोड़ा सा पतला हो जाएगा तो आप इसमें मिल्क पाउडर दे के गाढ़ा कर सकते हैं। अब ये स्मूथ पेस्ट बन के रेडी हो गया। अब इसे हम फ्रिज में थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अब हमें ब्रेड लेनी है। ब्रेड का रफ एजेस कट करके ये ब्राउन पार्ट है जो साइड वाला, इस तरह से कट करके निकाल लेना है। इस रेसिपी में आप बासी ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग ब्रेड ले आते हैं और 2-4 पीस पैकेट में बच जाता है तो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, कड़ा हो जाता है। तो इस तरह से आप इस रेसिपी को बना के ब्रेड का यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए, हमने दोनों ब्रेड का साइड पार्ट निकाल लिया। अब एक स्लाइस ब्रेड लेंगे, उसके ऊपर हमने जो मलाई और मिल्क पाउडर का मिक्सचर रेडी करके रखा है इस तरह से फैला देंगे। पूरा चारों साइड से ब्रेड के ऊपर फैला देना है। ये डेजर्ट जितना आसान बनाना है उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में स्वादिष्ट लगता है। अब देखिए पूरी अच्छी तरह से फैल गया है। उसके ऊपर हमने जो एक ब्रेड रख रखा है इस तरह से कवर कर देंगे। अब ये रेडी हो गया। अब इस ब्रेड को ट्रायंगल में कट कर लेंगे। आप चाहें तो अपने मनपसंद किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। ये ट्रायंगल में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगता है देखने में। अब एक दूसरा बॉल लेंगे, उसमें आधा कप गाढ़ा किया हुआ दूध लेना है। यदि आपके पास गाढ़ा किया हुआ दूध नहीं है तो नॉर्मल दूध ले लें, उसमें 2 चम्मच मिल्क पाउडर डाल के आप थोड़ा सा गाढ़ा कर सकते हैं। इस गर्म नहीं करना है, सिर्फ मिल्क पाउडर डाल के घोल लें। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच पिसी हुई चीनी, मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लें, और 1 चम्मच इलायची पाउडर। आप इलायची पाउडर की जगह वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। अब इसमें डालेंगे केसर वाला दूध, पूरी तरह ऑप्शनल है, सिर्फ मैं कलर के लिए डाल रही हूँ यहाँ पे। अब लेना है थोड़ा सा कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स, मैं यहाँ पे रोस्ट करके ली हूँ, आप नॉर्मल कट करके भी डाल सकते हैं, इसे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इन सबको मिक्स कर देंगे। अब देख सकते हैं इसका कलर कितना ज़्यादा अच्छा आया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में ये। अब इस ब्रेड स्लाइस के ऊपर हमने जो दूध को रेडी करके रखा है उसे डाल देंगे। इस दूध में इतना ज़्यादा फ्लेवरफुल है इलायची का, केसर का, तो ये पता ही नहीं चलता है कि ब्रेड से बना हुआ है, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। और ब्रेड रहने के कारण मुंह में आसानी से घुल भी जाता है। आप इस रेसिपी को बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, एक दिन 2 दिन आसानी से चल जाता है और इसे आप ठंडा ठंडा खा भी सकते हैं। आप किसी भी ओकेज़न में ये बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।